नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं N M F news. Kashmiri हिंदुओं पर हुए अत्याचार के मुद्दे पर बनी फिल्म the Kashmir files एक तरफ जहां बम्पर कमाई करते हुए दो सौ करोड़ का भी आंकड़ा पार कर गई, तो वहीं दूसरी तरफ इस फिल्म पर सियासत भी खूब हो रही है। खासकर जब से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने इस फिल्म की तारीफ की है, तब से पूरा विपक्ष जैसे बौखला सा गया है। और इसी बौखलाहट में दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने तो इस फिल्म को ही झूठी फिल्म तक बता दी। इतना ही नहीं, जब उनके लिए एक सिनेमा घर में The Kashmir Files का शो बुक किया गया तो वो फिल्म देखने भी नहीं गए और पूरे शो के दौरान केजरीवाल की सीट खाली ही रही। दरअसल देश के तमाम BJP शासित राज्यों में The Kashmir Files को Tax Free कर दिया गया है और दिल्ली में भी BJP इस फिल्म को Tax Free किए जाने की मांग कर रही है। लेकिन केजरीवाल सरकार ने Kashmir Files को झूठी फिल्म बताकर इसे Tax Free करने से ही इनकार कर दिया।
आपको इज्जत मिलेगी, सम्मान मिलेगा, आपसे कतई झूठे नारे नहीं लगवाएंगे। राष्ट्र निर्माण में आपको साथ लेंगे हम, राष्ट्र निर्माण करेंगे आपके साथ मिलके। ये पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे झूठी फिल्मों के। और जो भी करना हो, कम से कम यार ये पिक्चर का प्रमोशन करना तो बंद करो, ये गंदे लगते हो तुम लोग, अच्छी शोभा नहीं देता आप लोगों को यार। आप अच्छे आदमी हो, कुछ करने आए थे राजनीति में, कहां पिक्चर के पोस्टर और प्रमोशन करने में लगा दिया।
एक तरफ जहां केजरीवाल The Kashmir Files का मजाक उड़ा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Delhi BJP के अध्यक्ष Adesh Gupta ने दिल्ली के महादेव रोड फिल्म सभागार में The Kashmir Files की एक स्पेशल स्क्रीनिंग रखी थी और सीएम केजरीवाल को भी बुलाया था, जिससे ये फिल्म देखकर उनका दिल पसीज जाए और Kashmir Files को Tax Free कर दे।
नमस्कार। बत्तीस साल के बाद दुनिया के सामने कश्मीरी हिंदुओं और कश्मीरी पंडितों पर हुए बर्बरतापूर्ण अत्याचार एवं नरसंहार की सच्चाई the Kashmir file film के माध्यम से सामने आई है। देश के अंदर बड़ी भारी संख्या में लोग फिल्म को देखने के लिए उमड़ रहे हैं।
दिल्ली में भी बहुत भारी संख्या में लोग इस फिल्म को देख रहे हैं। हमने दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब से मांग की है कि इस फिल्म को आज के युवाओं और विद्यार्थियों को दिखाने के लिए इस फिल्म को Tax Free किया जाना बहुत जरूरी है। हम चाहते हैं कि ये फिल्म दिल्ली के अंदर Tax Free हो, ताकि आज की युवा आज की युवा पीढ़ी इसको ज्यादा से ज्यादा देखकर उस समय की सच्चाई को जान सके। आज हमने एक आयोजन किया है महादेव रोड फिल्म डिवीजन सभागार में, और उसमें हमने दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब को आमंत्रित किया है। मैं दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब से निवेदन करता हूं कि आप इस फिल्म को देखने शाम को साढ़े सात बजे फिल्म डिवीजन सभागार महादेव रोड पर जरूर आइए। आपका इंतजार रहेगा। शायद आप फिल्म देखेंगे, उस समय की हकीकत को, सच्चाई को जानेंगे तो आपका दिल पसीज जाएगा और आप इस फिल्म को यहां पर दिल्ली के अंदर जनता के लिए Tax Free करेंगे। आप जरूर आइए, आपका इंतजार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
Adesh Gupta के साथ ही केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भी तय समय के मुताबिक The Kashmir Files देखने पहुंचे, लेकिन सीट बुक होने के बावजूद सीएम केजरीवाल फिल्म देखने नहीं पहुंचे और पूरी फिल्म के दौरान केजरीवाल की सीट खाली ही खाली रह गई। सीट बुक होने के बावजूद C M Kejriwal the Kashmir files film देखने नहीं गए तो Delhi BJP अध्यक्ष Adesh Gupta ने एक और ट्वीट कर लिखा, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि आज Arvind Kejriwal ने The Kashmir Files को झूठी फिल्म बोलकर उसे देखने से साफ मना कर दिया। ये बयां करता है कि उन्हें कश्मीरी पंडितों के नरसंहार से कोई फर्क नहीं पड़ता। यह स्पष्ट हो गया है कि वो अलगाववादियों और आतंकवादियों के साइलेंट समर्थक हैं। BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने लिखा, अगर हैदर की स्क्रीनिंग होती तो केजरीवाल चले जाते। पक्का सीट बुक होने के बावजूद C M Kejriwal the Kashmir files देखने के लिए नहीं गए तो BJP नेताओं ने उन पर कुछ इसी तरह से तंज कसा। वैसे आपको बता दें कि जिस Kashmir Files को भरी विधानसभा में खुद केजरीवाल झूठी फिल्म बता चुके हों और उसे दिल्ली में Tax Free करने से भी इनकार कर दिया हो, वो फिल्म भला केजरीवाल कैसे देखने जाते। इतना ही नहीं, जिस तरह से कश्मीरी हिंदुओं पर हुए अत्याचार के मुद्दे पर बनी फिल्म Kashmir Files पर विधानसभा में केजरीवाल ठहाके लगाकर हंसे, उसे देखकर तो यही सवाल भी उठने लगा कि अगर सिख दंगों पर कोई फिल्म बनती है तो क्या केजरीवाल सरकार उसे भी Tax Free करने से इनकार कर देगी। आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं। और साथ ही Kashmir Files पर केजरीवाल ने आगे क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
आज सारे देश की सारी भारतीय जनता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके, पूरी सारी भारतीय जनता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है। इसलिए राजनीति करने आए थे, पिक्चरों के पोस्टर। अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे घर जाके? बच्चे पूछेंगे पापा क्या काम करते हो, पिक्चरों के पोस्टर लगाता हूं। आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को Vivek Agnihotri के चरणों में शरण लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया, आठ साल खराब कर दिए। बताओ, Vivek Agnihotri के चरणों में उनको शरण लेनी पड़ रही है, बचा लो बचा लो बचा लो। अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे हैं Kashmir files Tax Free करो, अरे यूट्यूब पे डाल दो, फ्री फ्री हो जाएगी। Tax Free क्यों करा रहे हो? इतना ही तुमको शौक है, Vivek Agnihotri को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा, सारी पिक्चर फ्री है, सारे जने देख लेंगे एक ही दिन के अंदर। Tax Free की क्या जरूरत है, यूट्यूब पे क्यों नहीं डाल? कल एक मैंने अखबार में पढ़ा, हरियाणा के अंदर एक भारतीय जनता पार्टी का ही एक एम एल ए था, उसने कहा आज मैं पार्क के अंदर इसकी फ्री स्क्रीनिंग करूंगा। तुरंत Vivek Agnihotri का ट्वीट आया खट्टर साहब के, खट्टर साहब देखो ये फ्री में कर रहा है, इसको बोलो टिकट लेके करेगा। भाई साहब, कश्मीरों Kashmiri पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोड़ों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया। आंखें खोलो, क्या कर रहे हो तुम लोग? वो करोड़ों कमा गया, Kashmiri पंडितों के नाम पे करोड़ों कमा गया और तुम लोग पोस्टर लगाते रह गए। क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार, आंखें खोलो तुम लोग। सारे जने BJP छोड़ के आम आदमी पार्टी में आ जाओ। आपको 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 इज्जत मिलेगी, सम्मान मिलेगा, आपसे कतई झूठे नारे नहीं लगवाएंगे। राष्ट्र निर्माण में आपको साथ लेंगे हम, राष्ट्र निर्माण करेंगे आपके साथ मिलके। ये पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे झूठी फिल्मों के। और जो भी करना हो, कम से कम यार ये पिक्चर का प्रमोशन करना तो बंद करो, ये गंदे लगते हो तुम लोग, अच्छी शोभा नहीं देता आप लोगों को यार। आप अच्छे आदमी हो, कुछ करने आए थे राजनीति में, कहां पिक्चर के पोस्टर और प्रमोशन करने में लगा दिया।